आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन क्या बोला, findthevalueofx और नीचे इक्वेशन दिया हुआ है टेन और इस पर पावर दिया हुआ one minus x square equal to one. तो चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो मैं क्वेश्चन को अगेन लिख लेती हूँ। क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, टेन और इस पर पावर दिया है वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये दिया हुआ है इक्वल टू ये हमारा क्या है, वन दिया हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए ये जो वन है ना, इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, और जैसे वन की जगह हम टेन का पावर जीरो लिख सकते हैं कि नहीं। ये क्या है, टेन का पावर जीरो। कैसे आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा एक्सपोनेंट पावर एंड एक्सपोनेंट की एक्स का पावर जीरो जो होता है वो क्या होता है, वन के बराबर होता है। तो यहाँ पर एक्स की जगह आपका कुछ भी हो सकता है, तो इस एक्स की जगह हमारा क्या है, टेन है। तो टेन का पावर जीरो किसके बराबर होगा, वन का पावर। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वन की जगह क्या लिखेंगे, टेन का पावर जीरो लिखेंगे, ठीक है। तो मैं पेज ऊपर करती हूँ, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, टेन और इस पर पावर दिया है वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू यहाँ वन की जगह हम क्या रखेंगे, ये रखेंगे टेन का पावर जीरो, ठीक है, ये लिख दिया। अब इसमें फिर अगेन पावर एंड एक्सपोनेंट का एक और फार्मूला यूज होगा। वो क्या यूज होगा कि अगर x का पावर m है इक्वल टू x का पावर n है, तो आप देख सकते हैं इक्वल टू के दोनों साइड बेस सेम है, तो बेस जब सेम रहेगा तो पावर आपस में इक्वल हो जाएगी, यानी कि m equal to n। तो आप यहाँ पे देखिए इक्वल टू है, इक्वल टू के दोनों साइड बेस क्या है, टेन है, बेस क्या है, टेन है, तो पावर यानी कि वन माइनस एक्स स्क्वायर और ये जीरो आपस में इक्वल हो जाएगा, यानी कि ये क्या हो जाएगा, one minus x square equal to zero. ये आपको समझ में आया? पेज मैं ऊपर करती हूँ, यह आया हमारे पास, ठीक है। अब इसके बाद देखिए हम यहाँ क्या करेंगे, one minus x square equal to zero आया है, तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमें x की वैल्यू चाहिए, तो ये माइनस एक्स स्क्वायर जो है हम जीरो साइड शिफ्ट करेंगे, तो ये वन यहीं पे रहेगा, equal to minus x square इधर जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, x square equal to one, और हमें क्या चाहिए, केवल x की वैल्यू चाहिए ना, ये देखिए केवल x की वैल्यू चाहिए, तो ये जो स्क्वायर है ये क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर इधर आ जाएगा, तो वन पर स्क्वायर रूट लग जाएगा विथ प्लस माइनस साइन, ठीक है। तो ये plus minus square root one क्या होगा, वन के बराबर होता है। तो हमारे पास यहाँ x की दो वैल्यू आई है, x equal to plus one, plus one और माइनस वन, तो दो वैल्यूज आई हैं। तो चलिए आप चेक भी कर लेते हैं। चेक क्या है, हमारा क्वेश्चन क्या था, टेन और इस पर पावर दिया था one minus x square equal to one, यही दिया हुआ था, ठीक है। तो चलिए चेक कर लेते हैं यहाँ पर। तो सब यहाँ पे दो केस लेके चलेंगे, प्लस वन और माइनस वन, ठीक है। दो वैल्यू लेके चलेंगे, केस फर्स्ट और केस टू, ठीक है। केस फर्स्ट में क्या, जब हम x की वैल्यू प्लस वन लेके चलेंगे, when x equal to one, plus one लिखिए चाहे विदाउट प्लस लिखिए, और यहाँ पे क्या लेके चलेंगे, x equal to minus one, ठीक है। दो केस लेके चलेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ten one minus x square equal to one, यहाँ पर भी लिखिए ten one minus x square equal to one, ठीक है। तो ये हमारा एल एच एस है, उसी तरीके से ये हमारा एल एच एस है, तो हम एल एच एस में वैल्यू रखेंगे। एल एच एस हमारा क्या है, यहाँ पर एल एच एस है हमारा ten one minus x square. तो टेन वन माइनस इस एक्स की जगह हम क्या रखेंगे, इस एक्स की जगह हम वन रखेंगे, तो वन का स्क्वायर। तो ये क्या हो जाएगा, टेन वन माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन इक्वल टू टेन, और ये वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और टेन का पावर जीरो क्या होता है, वन होता है। तो वन आप देख सकते हैं आर एच एस के बराबर आया ना। हमने यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगा है, x का पावर जीरो क्या होता है, वन के बराबर होता है। तो x की जगह यहाँ पर क्या है, टेन है, तो टेन का पावर जीरो क्या है, वन आया, जो कि आर एच एस यानी कि आर एच एस के बराबर आ गया है। तो हमारा ये वैल्यू क्या है, सही है। अब उस तरीके से यहाँ पर भी चेक कर लीजिए, एल एच एस क्या है हमारा, ten one minus x square equal to ten one minus इस एक्स की जगह क्या रखेंगे, माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ten one minus minus one का स्क्वायर क्या होगा, माइनस वन को दो बार इंटू करेंगे तो वन ही होगा, तो ten one minus one zero, तो टेन का पावर जीरो क्या है, वन आ जाएगा, आ गया ना वन आर एच एस के बराबर। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो एल एच एस और आर एच एस दोनों बराबर आ रहा है, एक्स की दोनों वैल्यूज रखा, तो इसका मतलब कि एक्स इक्वल टू वन और x equal to minus one, ये आंसर जो है ये हमारा सही है। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।